असलाम अलेकुम ग्रेट फाइफ, I'm your Maths Teacher Sabah और हम आज आपकी टेक्स्बुक का चाप नंबर 4 स्टार्ट करेंगे, that is about decimals and percentages. उसमें हमने आज सॉल्व करनी है exercise 4A, जिसमें addition and subtraction of decimals होगी, तो आएं चल के उसको देखें. चाप नंबर 4 में हमने understand करना है decimals and percentages के आपस में relationships के बारे में, इनकी multiplication, addition, fraction, division के बारे में and different operations इन पे किस तरह से apply होते हैं उसके बारे में. तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे decimals की, कि उनको add और subtract किस तरह से किया जाते हैं. उसके लिए कुछ important terms जो आपको पता होनी चाहिए. उन में से एक है decimal places. यह आपने पहले भी सुनी होगी. तो for example, अगर हम इस वाली decimal को ले लें, 42.3, तो यहाँ पर हमें पता है कि decimal places क्या है? 3 जो है, उसकी decimal places है 10th and that's why हम उसको इस तरह से refer करेंगे. यहाँ पर जैसे हमें पता है 1s, 10s, 100s और पर इसके वास 10th, 100s, 1000s. ठीक है? इन पर TH आते हैं और इस तरह से हम इनकी positions को मार्क करते हैं. अब यहाँ पर देखना है ज़रूरी है कि अगर हम 42.3 को देखें, तो कितने decimal places है? एक, क्योंकि एक decimal के बाद number आ रहा है तो हम कहेंगे वन decimal place वाला एक number है. दूसरे पार्ट में दो decimal places हैं. So we can say answer correct to two decimal places. अब होता यह है कि आप तब तक दो different decimals को add नहीं कर सकते, जब तक आप उनके इस तरह से arrange ना कर लें decimals को. एक जो है उसके दो decimal places हैं, एक जो है उसके तीन decimal places हैं, ये दोनों generally क्या हैं? अनलाइक decimals. इनके अंदर के जो numbers हैं, उनके same decimal places नहीं हैं. तो जब दो numbers के आपस में decimal places same नहीं होते, हम कहते हैं वो unlike decimals हैं. और उनको like decimals बनाने के लिए हम उनको इस तरह से लिख देते हैं, कि tense जो हैं, वो आपस में एक साइट पे आएं, hundreds अगर कोई नहीं है, तो hundreds की position पे आएं and so on. तो हमने unlike decimals थी, उनको like decimals की सूरत में लिखती हैं, अब हम उनको add और subtract कर सकते हैं. तो तीन टर्म जो हमने understand की हैं, पहली है decimal places, दूसरी है like decimals, तीसरी है unlike decimals, और इसके साथ अब हम start करेंगे exercise 4a, जिसके पहले question में आपने blanks को fill in करना है. तो अगर हम exercise 4a का पहला question देखें, ए पार्ट में आपने add करना है इन दो different decimal figures को, अब यहां पर मैंने इनको like decimals की सूरत में लिखती हैं, कि जो tenths ही, वो दोनों आपस में एक साथ आ गई है, hundred वाली उसके बाद आई है and बाकी ones are together, tens and then hundreds. So if we add these, 9 के उपर कुछ नहीं है, तो 9 plus 0 would be 9, 9 plus 2, 11, 1 carry, 7 plus 7, 14 plus 1, 15, 1 carry, 6 के साथ नीचे कुछ नहीं है, plus 1, 7 and 1, 175.19 हमारा answer आगया for part A, तो ये आपकी blank का जवाब होगा, अगर हम इसी तरह B part देखें, उसमें आप आपने subtract करना है, फिर से उन्होंने आपको एक statement दी वे है, आप उसको proper like decimals की सूरत में साथ साथ लिखोगे, decimal के बाद जितने figures हैं, वो बिएक ही same position पे आने चाहिए, जब हम उनको subtract करना शुर fraction में होता है, तो हम बॉरो करेंगे, ये 5 बन जाएगा and this will be 10, when we have 10 here, 10 minus 1 would be 9, so we can write 9 over here, decimal अपनी position पे आचाहिए, 5 minus 5, 0, 5 minus 5, 0 and 8 as it is, so 800.901 हमारा answer आगया for blank number 2, अब चलके देखते हैं हमारा next blank. Part C को अब हम देखते हैं, Part C में हमने 3 different figures को आपस में add करना है, उनको भी हमने like decimals की तरह adjust किया है, so if we start adding them, 9, उपर कुछ भी नहीं है, तो 9 as it is, यहां पर आ जाएगा, then 9 plus 0 is also 9, 9 plus 0 plus 0 is also 9 and decimal यहां आ गया, 9 plus 2, 11 plus 1, 12, तो 2 और 1 carry, 3 plus 1, 4, 4 plus 5, 9, 9 plus 4, 13. तो आपका जवाब क्या है, 132.999 और इसको आपने अब अपनी C blank में fill in कर देना है, D part है, 7, 8, 4, 6.199 is taken away from 9,000, what do you get? तो आपने क्या करना है, आपने minus करना है, 7, 8, 4, 6.119 को 9,000 से, अब हमें इनको पहले तो like decimals बनाने हैं क्योंकि unlike हैं, एक की जहें 3 decimal places हैं, एक की कोई decimal है ही नहीं, तो हम उस पर decimal डाल देंगे, तीन zeros आट कर देंगे और अब यह like decimals बन गई हैं, अब इनको हमने क्या करना है, subtract करना है, तो when we start subtracting them, अब हमें पता है कि 0 से 3 side digits subtract नहीं होंगे, हम 9 से borrow करना शुरू करेंगे, 8 और यह बन जाएगा, 9 और यह बन जाएगा, 9, 9, 9, 9 and then 10, So, we have borrowed for each number, अब हम इनको subtract करना शुरू करते हैं, 10 minus 9, 1, 9 minus 1, 8, 9 minus 1, 8, 9 minus 6, 3, 9 minus 4, 5, 9 minus 8, 1 and 8 minus 7 is 1, So, this will be your answer for part number D, time to look at part E, part E है, 132.5 and 632.005 equal, So, you will write them sum की सूरत में, 132.5, 632.005, इनको हम like decimals बना देते हैं, add करके देखते हैं, 5 plus 0, 5, 0 plus 0, 0, 5 plus 0, 5 decimal, 2 plus 2, 4, 3 plus 3, 6, 1 plus 6, 7, So, what's our answer? 764.505, अब यहां पर एक और चीज़ जो आपने notice करनी है, decimal के बाद जो digits होते हैं, उनको आप साथ मिला के जैसे 505 नहीं बोलते हैं, उनको आप हमेशा separately बोलते हो, जैसे 764.505, उपर भी 1153.881, तो decimal के बाद हर digit को आपने individually बोलना है, अब चलके देखते हैं, question number 2 को, question number 2 है, आपने बताना है कि statements true हैं या false, तो अगर हम हमारी पहली statement को देखें, in a set of decimal numbers, if each number has a different decimal place, then the numbers cannot be added, अब भी हमने इतनी सारे examples की हैं, जिसमें numbers रहें, उनके same decimal places नहीं थे, हम क्या करते हैं, हम उनको like decimals बना देते हैं, तो यह false है क्योंकि they can be added, आप उनको दूसरे तरीके से rearrange करके लिख सकते हैं, और उनको add या subtract कर सकते हैं, तो पहला part false हो गया, दूसरी statement है, like decimal numbers have the same number of decimal places, like decimal numbers उनहीं को कहते हैं, जिनके decimal places जो हैं same होते हैं, यह हमने शुरू में पढ़ा था, तो इसको भी हम true कह देंगे, part B is true, C है, the number 81.008 has one decimal place, हमें कितने decimal places नजर आ रहे हैं, 1, 2, 3, वो कह रहें, इसका सिट एक decimal place है, is that true, no, so this is false, अब हम part D को देखेंगे, to add or subtract decimal numbers, unlike decimals should be converted into like decimals, add यह subtract करने के लिए, जो हमारे unlike decimals होते हैं, हमें उनको like decimals में तबदील करना पड़ता है, क्या यह true है, जी हाँ, यह बिलकुल true है, this is correct, आप तब तक add यह subtract नहीं कर सकते हैं, जब तक आप उनको like decimals की सूरत में ना लिखने हैं, हमने जितने भी questions किये हैं, उनको like decimals की तरह से लिखा हुआ था, lastly, the number 34.8 has two decimal places, if we look at this, कितने decimal places है, one, तो हमें क्या यह true करना चाहिए, नहीं, इसके अंदर false, सिर्फ एक decimal place है, so we are going to go with false and with that, हमारा यह lecture है, वो खतम होता है, question number one or question number two, हमने 4 a.k कर लिया है, अगले lecture में हम question number three or question number four को complete करेंगे, see you in that lecture, Allah Hafiz. अगले में हम आसे जहीं, झाल झाल